हेलो स्टूडेंट्स, आज हम MA final का fifth paper modern political theory में Abhijan ki Avdharna को समझने का प्रयास करेंगे। सर्वाधिकारवादी, कुलीनतंत्रीय या वर्गवादी और इस श्रेणी की अन्य राज्य व्यवस्थाएँ तो मानव की असमानता पर ही आधारित हैं, लेकिन लोकतंत्रीय व्यवस्था को भी को मानव मात्र की समानता पर आ, पर आधारित समझा जाता है। लेकिन वस्तुतः यह स्थिति सिद्धांत में ही है, व्यवहार में नहीं, क्योंकि हम देखते हैं कि किसी भी राज्य व्यवस्था में सभी व्यक्तियों को समान प्रभाव और महत्व की बात केवल शब्दों में ही हो सकती है, वस्तुतः नहीं। और यदि हम यूनानी गणराज्यों की प्रत्यक्ष लोकतंत्रीय राजव्यवस्था के भी लें तो उसमें भी वे व्यक्ति अन्य व्यक्तियों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली होते थे, जो अपनी बात को अन्य की अपेक्षा प्रभावपूर्ण ढंग से कह सकते थे और जिनकी योग्यता, बुद्धि, वंश, आर्थिक तथा सैनिक शक्ति की अन्य व्यक्तियों पर धाक होती थी। आज जब हमने प्रत्यक्ष लोकतंत्र को छोड़कर प्रतिनिधियात्मक लोकतंत्रीय व्यवस्था को अपना लिया है तो स्वाभाविक रूप से राजनीति में कुछ भूमिका अधिक महत्वपूर्ण है और कुछ कम महत्वपूर्ण हो जाती हैं। यानी कुछ व्यक्तियों का कार्य वर्षों में एक बार मत मतपत्र का प्रयोग करने पर ही समाप्त हो जाता है और कुछ व्यक्ति इसके अलावा उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों के प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष एजेंट के रूप में भी कार्य करते हैं और अन्य कुछ व्यक्ति सत्ता के आकांक्षी होते हुए भी सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करते हैं। राजनीति के अंतर्गत जिन्हें सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त होती है वे ही Abhijan कहलाते हैं। यदि हम राजनीतिक स्थिति और राजनीतिक प्रक्रियाओं को सही रूप में समझना चाहते हैं तो इन राज, राजनीतिक Abhijan का अध्ययन बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये ही तो वे व्यक्ति हैं जिनके द्वारा राजनीतिक प्रक्रियाओं को संपादित किया जाता है। हैरल्ड लासवेल जो है इस के जो है अध्ययन का Abhijan के बहुत प्रमुख अध्ययन करता है और उसके महत्व के संबंध में लिखते हैं कि इस समय तक इस विचार को सर्वत्र मान्यता प्राप्त हो गई है कि राजनीतिक प्रक्रियाओं की सभी गंभीर गवेषणाओं में शक्ति Abhijan का व्यापक अध्ययन अवश्यंभावी है। यदि हम परिवर्तन की गति को समझने के लिए भूतकाल का अध्ययन करते हैं तो Abhijan से संबंधित सामग्री की अवहेलना अविचारणीय है। यदि हमारा मुख्य उद्देश्य शक्ति संघर्ष के मुख्य तत्वों को समझना, सामने रखना है तो Abhijan के अध्ययन को टाला नहीं जा सकता। यदि कोई अध्ययनकर्ता राजनीतिक मुठभेड़ों के स्थान और गति का मूल्यांकन करने के लिए भविष्य की ओर देखता है तो उसे Abhijan संबंधी सामग्री के महत्व को समझना ही होगा।
Abhijan की अवधारणा का विकास कैसे हुआ, इस पर हम देखें कि अभिजन शब्द का जो सर्वप्रथम सत्रहवीं सदी में विशेष श्रेष्ठता वाली वस्तु का वर्णन करने के लिए प्रयोग किया गया और बाद में इस शब्द का प्रयोग उच्च सामाजिक समुदायों जैसे शक्तिशाली सैनिक इकाइयों और उच्च श्रेणी के सामंती वर्ग के लिए किया जाने लगा। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में भी इस शब्द का जो है सर्वप्रथम प्रयोग 1823 में हुआ, लेकिन इस शब्द का ब्रिटेन और अमेरिका में अधिक प्रयोग 1930 ईस्वी के बाद किया गया, जबकि विल्फ्रेड पेरेटो द्वारा प्रतिपादित समाजशास्त्रीय सिद्धांतों में अभिजन के विचार को अधिक से अधिक जो है प्रसार हुआ। पेरेटो के बाद Mosca, Mary Kolimbiska, H T Lasswell, C Wright Mills, T B Bottomore, Karl Mannheim और शुम्पीटर आदि के द्वारा अभिजन की अवधारणा पर अपने विचार व्यक्त किए गए। अभिजन की धारणा विभिन्न व्यक्तियों की क्षमताओं में असमानता पर आधारित है और पेरेटो के अनुसार वे व्यक्ति जो अपने कार्यक्षेत्र के अंतर्गत सबसे अधिक उच्च श्रेणी पर हैं, वे ही अभिजन हैं। यानी पेरेटो जो है प्राकृतिक मानवीय असमानताओं के आधार पर मानव समाज को दो वर्गों में बांटता है, अभिजन तथा अभिजनेतर। अभिजन को उसने पुनः दो भागों में बांटा है, शासक अभिजन और अशासक अभिजन। इसी प्रकार मोसका ने अभिजन तथा अभिजनेतर जनता के मध्य सुव्यवस्थित संबंध स्थापित करते हुए एक नवीन राजनीतिक धारणा का प्रतिपादन किया है। उसने समाज के दो वर्ग बताए हैं, शासक वर्ग और शासित वर्ग। शासक वर्ग संख्या में अपेक्षाकृत कम, श्रेष्ठ, संगठित तथा गुण अपने गुणों के द्वारा समाज में सम्मानित होता है। यह स्वयं अनेक सामाजिक समूहों से निर्मित होता है। उसने अपने व्यापक शा, शासक वर्ग को शासक अभिजन या राजनीतिक वर्ग कहा है। इसके अंतर्गत वे व्यक्ति होते हैं जो राजनीतिक आदेश के पद को धारण करते हैं या जो प्रत्यक्ष रूप से राजनीतिक निर्णयों को प्रभावित करते हैं। इस विशिष्ट वर्ग की सदस्यता समय समय पर बदलती रहती है। समाज के निम्न वर्गों से नवीन व्यक्ति इसमें सम्मिलित होते रहते हैं और कभी-कभी विद्यमान विशिष्ट वर्ग के स्थान पर क्रांति के माध्यम से पूर्णतया एक नवीन विशिष्ट वर्ग आ जाता है। मोस्का ने शासक वर्ग के अधिक व्यापक उपशासक वर्गों के साथ संबंधों पर प्रकाश डाला है, जिसमें नवीन मध्यम वर्ग के सभी सदस्य सरकारी कर्मचारी, वैज्ञानिक, अभियंता और बुद्धिजीवी आ जाते हैं। इस दृष्टि से मोस्का के शासक वर्ग की धारणा पेरेटो के जो है तुलना में व्यापक है, लेकिन कुछ अस्पष्ट भी है। पेरेटो और मोसका की अवधारणा के संदर्भ में एक अंतर Abhijan और प्रजातंत्र के पारस्परिक संबंध के विषय में भी है। पेरेटो का विचार है कि प्रत्येक समाज में शासक और शासित दो अलग अलग वर्ग होते हैं और वह इस सिद्धांत को अस्वीकार करता है कि इस दृष्टि से प्रजातंत्री राज्य व्यवस्था अन्य राज्य व्यवस्थाओं से भिन्न होती है। मोस्का का विचार है कि हम इस दृष्टि से अन्य राज्य व्यवस्थाओं से प्रजातंत्रीय राज्य व्यवस्था भिन्न होती है और प्रजातंत्रीय राज्य व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से भिन्न है क्योंकि प्रजातंत्र में शासक, अल्पसंख्यक व शेष समाज के बीच क्रिया प्रतिक्रिया होती रहती है। Abhijan के संबंध में जो और जो अध्ययन किए गए उनमें एच डी लासवेल के अध्ययन महत्वपूर्ण है, पेरेटो का अध्ययन भी बहुत महत्वपूर्ण है। लासवेल लिखते हैं कि एक राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत शक्ति को धारण करने वाला वर्ग ही राजनीतिक Abhijan होता है। शक्ति धारण करने वाले वर्ग में नेतृत्व करने वाला वर्ग तथा वह सामाजिक समुदाय आते हैं जिसमें से यह वर्ग आता है और जिसके प्रति यह निर्दिष्ट समय में वह उत्तरदायी होता है। इस प्रकार लासवेल ने राजनीतिक Abhijan में अन्य Abhijan वर्गों से अलग किया है जो शक्ति के प्रयोग से घनिष्ठ रूप से संबंधित नहीं है। यद्यपि उनका पर्याप्त सामाजिक प्रभाव हो सकता है, राजनीतिक वर्ग राजनीतिक Abhijan से अधिक व्यापक है क्योंकि उसमें राजनीतिक Abhijan, राजनीतिक प्रति Abhijan, सामाजिक हितों, वर्गों, व्यापार समूहों के प्रतिनिधि, राजनीति में सक्रिय बुद्धिजीवी आदि भी शामिल होते हैं। Abhijan के एक और प्रमुख लेखक हैं सी राइट मिल्स ने उन्होंने जो है शासक वर्ग शब्द को उचित प्रकार न मानकर उसके स्थान पर शक्ति Abhijan का प्रयोग किया है और वह शक्ति शब्द में आर्थिक, राजनीतिक, सैनिक धारणाओं को मिलाकर शक्ति Abhijan शब्द गढ़ता है और यह वर्ग सामाजिक दृष्टि से उच्च स्तरीय, सामंजस्यपूर्ण, एकता युक्त तथा लोक नियंत्रण की अस्वीकार करने वाला होता है। इसी प्रकार बॉटमोर ने Abhijan या शासक वर्ग की अवधारणा ऐतिहासिक परिस्थितियों में सामंतवाद के अंत तथा आधुनिक पूंजीवाद के प्रारंभ की देन है। उस समय से ही यह वर्ग समाज की अधिकांश संपत्ति तथा राष्ट्रीय आय के बड़े भाग का प्राप्तकर्ता एवं स्वामी बन बैठा है।
इन आर्थिक जो है लाभों को बनाए रखने के लिए यह वर्ग, यह विशिष्ट संस्कृति एवं जीवन दर्शन के निर्माण में भी सफल हो गया है। Abhijan के संदर्भ में इन विभिन्न विद्वानों के जो विचारों को हमने देखा है, और इस संबंध में एक और बात आती है जो है वो ई एम फाइनर ने कि जो महत्वपूर्ण है, और उन्होंने Abhijan से संबंधित समस्त स्थिति को एक विभिन्न फाकों के वा, वाले संतरे के आधार पर सुंदर ढंग से समझाने का प्रयास किया है। और इस उन्होंने कहा है कि संतरे की चमड़ी या सतह समाज का Abhijan है और यह संतरा जो है पानी में तैरता रहता है, जिसकी चमड़ी का जो भाग जलीय रेखा के ऊपर है वह शासक Abhijan है। इस भाग के खंड समाज के उन समुदायों का प्रतिनिधित्व करते हैं जो नेतृत्व की प्रतियोगिता में सफल रहे हैं और जिनके द्वारा सरकारी पद प्राप्त कर लिए गए हैं। वे सभी खंड जो जलीय सीमा के अंदर हैं उन समुदायों का प्रतिनिधित्व करते हैं जो इस प्रतियोगिता में पराजित हुए हैं और जिनकी नीतियों के स्थान पर विजेता वर्ग की नीतियों को अपनाया गया है। और छिलके का वह भाग जो कि ढके हुए हैं प्रति Abhijan अर्थात वर्तमान Abhijan का विरोधी है और शासक Abhijan पच-, की पदच्युति के लिए प्रयत्नशील है। फाइनर के द्वारा गई इस व्यवस्था में Abhijan वर्ग की परिवर्तनशीलता का भाव निहित है। जिस प्रकार हवाओं आदि के कारण जल में संतरे की स्थिति परिवर्तित होती रहती है, उसी प्रकार सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिस्थितियों के परिणाम स्वरूप समाज के अंतर्गत Abhijan में परिवर्तन होता रहता है। अब हम देखते हैं इन सब परिभाषाओं के आधार पर कि Abhijan की मुख्य मुख्य विशेषताएँ क्या निकल कर आती हैं। तो विभिन्न विद्वानों ने, जैसे कि मोस्का ने अपनी रचना the ruling elite में, सी राइट मिल्स ने the power elite में, टी बी बॉटोमेर ने एलिट एंड सोसाइटी में Abhijan वर्ग के विशद विवेचन प्रस्तुत किया है और इन रचनाओं के आधार पर Abhijan की कुछ विशेषताओं का उल्लेख किया है, जिनमें से है पहली है अल्पसंख्यक उच्च वर्ग, यानी समानता प्राणी मात्र की आकांक्षा है लेकिन असमानता प्रकृति का नियम है। समाज में कुछ व्यक्ति अधिक विद्या, बुद्धि, योग्यता और साधन संपन्न होते हैं, जबकि अधिकांश व्यक्ति अपेक्षाकृत अल्प मात्रा में ही इनके स्वामी होते हैं। किसी भी राज व्यवस्था में सभी व्यक्तियों के समान महत्व की बात केवल शब्दों में ही होती सकती है, वस्तुतः नहीं।
लोकतंत्र में भी राज व्यवस्था पर वास्तविक रूप में नियंत्रण इस अल्पसंख्यक उच्च वर्ग का ही होता है और यही अभिजन है। अन्य किसी भी शासन व्यवस्था तक लोकतंत्र में अभिजन वर्ग की स्थिति में यही अंतर होता है कि लोकतंत्र में अभिजन वर्ग पर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में सामान्य जन का नियंत्रण होता है और सामान्य जन के द्वारा अभिजन में परिवर्तन किया जा सकता है, लेकिन अन्य शासन व्यवस्थाओं में अभिजन वर्ग पर सामान्य जन का नियंत्रण नहीं होता। दूसरी विशेषता है विशिष्ट वर्ग। सभी राज व्यवस्थाओं में अभिजन को विशिष्ट महत्व प्राप्त होता है। अभिजन वर्ग देश की राजनीति की दिशा निश्चित करता है और यह निर्णय भी करता है कि किन उपायों को अपनाकर इस लक्ष्य को प्राप्त किया जाएगा। अभिजन वर्ग सत्ता के केंद्र में स्थित होता है और सामान्य जनता की सामान्य जनता भी चाहती है कि अभिजन वर्ग को यह विशिष्ट स्थिति प्राप्त रहे। सामान्य जनता सोचती है कि अभिजन वर्ग की यह विशिष्ट स्थिति उनके हितों की रक्षा और वृद्धि में सहायक होगी। इसके अतिरिक्त उन्हें यह मनोवैज्ञानिक संतुष्टि भी प्रदान करती है। तीसरा है विशिष्ट हित। अभिजन वर्ग का जीवन के प्रति सामान्य जन से पृथक रूप में अपना एक विशिष्ट दृष्टिकोण होता है। सामान्य जनता की तुलना में उनकी भौतिक और मानसिक आवश्यकताएँ अधिक होती हैं और यही उनके विशिष्ट हितों को जन्म देती है। अभिजन वर्ग और सामान्य जनता के हितों में अंतर तो होगा ही, लेकिन इन दोनों के हितों में ऐसा अंतर नहीं होना चाहिए जिससे पाटा न जा सके। चौथा है अभिजन वर्ग में परिवर्तन। यानी अभिजन वर्ग में निरंतर परिवर्तन होते रहते हैं। आज जो अभिजन वर्ग है उसका विरोध करने के लिए प्रति अभिजन का जन्म होता है, काउंटर एलिट यानी का जन्म होता है, और यह प्रति अभिजन स्वयं के लिए शासक अभिजन की स्थिति प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रयत्नशील रहता है और जब इसे सफलता प्राप्त हो जाती है तो इससे अभिजन वर्ग में परिवर्तन हो जाता है। अभिजन वर्ग में परिवर्तन सभी शासन व्यवस्थाओं में होता है। अंतर केवल यह है कि लोकतंत्र में तो चुनाव के रूप में अभिजन वर्ग में परिवर्तन का एक संवैधानिक मार्ग होता है, लेकिन अन्य व्यवस्थाओं में क्रांति और बल प्रयोग के आधार पर अभिजन में परिवर्तन होता रहता है। तो इस प्रकार हमने अभिजन से, से क्या आशय है, विभिन्न विद्वानों ने अभिजन के क्या-क्या प्रकार बताए हैं, उनके बारे में क्या विचार हैं और उसकी विशेषताओं का अध्ययन किया है। धन्यवाद।